हेलो लर्नर्स, अपशिष्ट प्रबंधन आज के समय में एक बहुत बड़ी चुनौती बनता जा रहा है। जैसे जैसे हम औद्योगिकीकरण और नगरीकरण की तरफ बढ़ रहे हैं, उतना ही अधिक मात्रा में ठोस अपशिष्ट यानी कि वेस्ट, उसका जनरेशन बढ़ता जा रहा है। आज के दौर में अपशिष्ट प्रबंधन एक बहुत बड़ी आवश्यकता है। इस बारे में विस्तार से जानने के लिए हमारे साथ हैं मिस तमन्ना शर्मा जी, जो कि इस क्षेत्र में कई वर्षों से कार्य कर रही हैं। स्वागत है आपका Tamanna ji.
Thank you so much Diksha ji.
सबसे पहले तमन्ना जी ये बताइए कि आज के दौर में हम क्यों हर जगह अपशिष्ट प्रबंधन की चर्चा करते हैं? हम क्यों इस और बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं कि अपशिष्ट का प्रबंधन करना बहुत ज़रूरी है?
जिस तेज़ी से हमारी खपत बढ़ रही है, कंजम्पशन बढ़ रहा है, उसी तेज़ी से हमारी अपशिष्ट पैदा करने की मात्रा भी बढ़ रही है। हाल ये है कि बिल्डिंग्स के साइज़ के लैंडफिल्स बन गए हैं, नदियों में, समुद्र में माइक्रोप्लास्टिक्स मिल रहे हैं। ये हमारे इकोसिस्टम पे डायरेक्ट दबाव डालता है। एयर, वाटर, सॉइल ये हमसे डायरेक्टली जुड़े हुए हैं और यहाँ पे जब अपशिष्ट मिलता है तो ये हमें डायरेक्टली थ्रेटन करता है। बात हमारे सर्वाइवल तक आ चुकी है। अगर एक बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को आप लें और उन्हें लैंडफिल में भेज दें तो एक गैस पैदा होती है जिसका नाम है मीथेन। ये एक ग्रीन हाउस गैस है। ग्रीन हाउस गैस ऐसी चीज़ है जो हमारे पर्यावरण के तापमान को बढ़ाती है। तो डायरेक्टली जो क्लाइमेट चेंज की सिचुएशन है वो भी वेस्ट मैनेज नहीं करने की वजह से हो रही
बिल्कुल ठीक कहा आपने तमन्ना जी, ये वाकई में देखा जाता है कि अनुचित तरीके से अगर हम वेस्ट को हैंडल करें तो कई प्रकार की पर्यावरण संबंधी समस्याएँ देखने को मिलती हैं। आज के समय में जब हम कूड़े को ठीक से नहीं मैनेज कर पाते हैं तो अधिकतर जगहों पर यह देखा जाता है कि कूड़े को जला दिया जाता है।
है। जी।
जब ये कूड़ा जलता है तो वायु प्रदूषण होता है।
जी।
कई बार जाने अनजाने हम कूड़े को पानी में फेंक देते हैं, जैसे कि प्लास्टिक की थैलियाँ हैं, बाकी कूड़ा कचरा है, जिससे जल प्रदूषित होता है। जल में पाए जाने वाले जीव, जो पक्षियाँ भी हैं यहाँ तक कि समुद्र में, उनमें भी प्लास्टिक जो है वो पाया जा रहा है।
जी।
ऐसे दूर दराज के कई टापू हैं, दूर दराज के कई क्षेत्र हैं जहाँ हम इन प्लास्टिक की उपस्थिति को पा सकते हैं।
जी।
और अगर हम मानव स्वास्थ्य की भी बात करें तो अतिशयोक्ति नहीं होगी ये कहना, पर कई प्रकार की डिजीज़ेस ह्यूमन बीइंग्स में हो रही हैं, जानवरों में भी कई प्रकार के प्लास्टिक और दूसरे जो हानिकारक हम कहेंगे तत्व वो पाए जाते हैं। तो ये बहुत सही बात आपने कही है और ये बताइए कि हम इस स्थिति से कैसे बच सकते हैं?
वेस्ट तो पैदा हो ही रहा है, उसे वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम को एफिशिएंट बनाने के लिए आ, हम हम कई स्टेप्स यूज़ कर सकते हैं। पर साथ ही साथ एक बात ध्यान रखनी ज़रूरी है कि हमें खपत पे भी ध्यान देना है। कंजम्पशन और वेस्ट मैनेजमेंट ये दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है। अगर हम कंजम्पशन पे काम नहीं करेंगे तो हम वेस्ट मैनेजमेंट जितनी भी कर लें वेस्ट बढ़ता ही जाएगा। तो ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
आप ये बताइए कि वेस्ट मैनेजमेंट को हम कैसे लागू कर सकते हैं?
वेस्ट मैनेजमेंट लागू करने के लिए एक आ, कुछ स्टेप्स मैं आपको दे सकती हूँ। ये आप अपनी निजी ज़िंदगी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इन्हें एक बड़े स्तर पे भी जैसे नगर पालिका में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये स्टेप्स ऐसे हैं जो आ, सब जगह लागू होते हैं। They can be used anywhere. So let's start with the first one, that is waste audit. अब वेस्ट ऑडिट ऐसी एक चीज़ है जो हम कई बार मिस कर देते हैं और हम वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम्स को इम्प्लीमेंट कर देते हैं। जब वेस्ट ऑडिट नहीं होता है तो हमें ये नहीं पता होता है कि हम कैसा टाइप का अपशिष्ट जनरेट कर रहे हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है। वेस्ट ऑडिट निजी ज़िंदगी में एक बहुत सिंपल तरीके से हो सकता है। आप सिंपली अपने घर के डस्टबिन में जाके देखिए और उसे ऑब्जर्व करिए और आप ये देखेंगे कि अच्छा मैं ये वेस्ट जनरेट कर रही हूँ और उसी हिसाब से आप अपने नेक्स्ट स्टेप्स लेंगे। एक बड़े स्थल पे इस वेस्ट ऑडिट को करती है तो हमें इसे स्ट्रेटेजिक तरीके से करना पड़ता है, क्योंकि अगर आप देखें एक एरिया, अगर हमारा एक टारगेट एरिया है, वहाँ की कल्चरल अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है। कल्चरल अंडरस्टैंडिंग से आपको पता लगता है कि त्यौहार कब हो रहे हैं, नॉर्मल ऑर्डिनरी डेज़ कब हैं, क्योंकि त्योहारों में जो वेस्ट निकलता है वो एकदम ही अलग निकलता है, ऑर्डिनरी डेज़ पे एक स्टैंडर्ड तरीके से वेस्ट निकलता है। uh, उसी तरीके से अगर आपका टारगेट एरिया एक रेजिडेंशियल एरिया है तो वहाँ पे वीक डेज़ पे इतना वेस्ट नहीं निकलेगा जितना वीकेंड्स पे निकलेगा। और अगर आप एक ऑफिस एरिया में हैं या एक इंस्टीट्यूशन के एरिया में हैं तो वहाँ पे वीक डेज़ पे जितना कचरा निकलेगा वीकेंड्स पे नहीं निकलेगा। तो ये चीज़ ध्यान में रख के ऑडिट करना ज़रूरी है। ऑडिट के साथ साथ वेरी इंपॉर्टेंट वेस्ट सेग्रीगेशन, यानी वेस्ट को अलग अलग करना क्वांटिटी क्वालिटी के हिसाब से। आ, तब तक अगर वेस्ट सेग्रीगेशन हमने नहीं किया है तो हम आगे उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हैं प्रॉपर वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम को। So that is very important.
बहुत ही इंटरेस्टिंग आपने इन्फॉर्मेशन दी है तमन्ना जी, क्योंकि हमने कई प्रकार की ऑडिट के बारे में सुना है और वेस्ट ऑडिट निश्चय तौर पर हमारे लर्नर्स के लिए एक नया कंसेप्ट है और ये बहुत देखा जाता है कि कचरे का जो प्रकार है वो बहुत वेरी करता है।
जी।
एक नगरीय क्षेत्र में कचरे की फिजिकल और केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत अलग होती हैं एज़ कंपेयर टू एक ग्रामीण क्षेत्र में।
जी जी।
इसी तरह से हम नगर में भी देखें तो अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग प्रकार का कूड़ा पाया जाता है और वेस्ट मैनेजमेंट आप एक तरीके से सभी प्रकार के कचरे के लिए लागू नहीं कर सकते।
जी जी।
तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है और वेस्ट सेग्रीगेशन के बारे में धीरे धीरे लोगों की जानकारी काफ़ी बढ़ रही है। सरकार का प्रयास इस ओर है कि कचरा जो है वो अलग अलग तरह से सेग्रीगेट किया जाए, क्योंकि वेस्ट सेग्रीगेशन एक पहली सीढ़ी है।
जी। जी।
अगर हम वेस्ट मैनेजमेंट तक पहुंचना चाहते हैं तो पहली सीढ़ी है वेस्ट सेग्रीगेशन।
जी।
अच्छा, एक और बात है कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स जो 2016 में लागू किए गए हैं उसमें बल्क और इंडिविजुअल जनरेटर्स ये अलग अलग तरीके से दिखाए गए हैं।
जी। जी।
मतलब इंडिविजुअल जनरेटर्स में आते हैं हम और आप लोग, और जो बल्क जनरेटर होता है वो बहुत बड़ी कोई संस्था हो सकती है, हॉस्पिटल्स हो सकते हैं, आर डब्ल्यू हो सकते हैं, इवेंट्स हो सकते हैं, तो जो जहाँ पे भी वृहद मात्रा में अपशिष्ट निकलता है।
जी। इवेंट्स हो सकते हैं। जी। जी।
हम ये बिल्कुल जानना चाहेंगे आपसे कि वेस्ट ऑडिट इंडिविजुअल और बल्क जनरेटर्स क्या समान रूप से कर सकते हैं?
इंडिविजुअल्स के लिए जैसे मैंने आपको बताया कि अ, बहुत आसान है करना। अपनी पर्सनल कंजम्पशन देखना बहुत ही ज़्यादा आसान है क्योंकि आप जब आप रोज़ अपनी कंजम्पशन ऑब्ज़र्व कर सकते हैं, आप देख सकते हैं अच्छा तो आज मैंने इस थैली में अपनी सब्जियां खरीदी, तो अगर मैं ये थैली हटा दूं तो शायद मेरा वेस्ट कम भी हो सकता है और मैं वैसा मटेरियल भी हटा सकता हूँ जो रिसाइकिल नहीं होता, जो आगे जाके हमारे जो दो तीन आगे स्टेप्स हैं उसमें काम आता है। तो ये ऑब्जर्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। पर जब हम बल्क जनरेटर की बात करते हैं, अगर वो एक ऑर्गेनाइज तरीके से हो रहा है, कोई एक डिसीजन मेकर है तो वो डिसाइड करते हैं कि हमारे कैफेटेरिया में क्या चीज़ आएगी, हमारे ऑफिस में कैसी स्टेशनरी आएगी, हम कैसा वेस्ट जनरेट करेंगे, तो वहाँ पे भी हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं, हम उसे समझ सकते हैं। लेकिन पब्लिक स्पेसेस ये थर्ड एरिया हो जाता है जो हमारे कंट्रोल में होता ही नहीं, जो नगर पालिका जिसका आ, हर रोज़ उसकी प्रॉब्लम के साथ आ, वो जूझते हैं। सो वहाँ पे भी हम एक स्ट्रेटेजिक तरीके से यही अलग अलग दिनों में अलग अलग एरिया को टारगेट बना के जियोग्राफिकल सेंस में टेरेन कैसी है ये सब देख के वेस्ट ऑडिट कर सकते हैं। तो हमें पता लगता है क्वांटिटी और टाइप। जब क्वांटिटी और टाइप पता लग जाता है उसके बाद हम वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम को इम्प्लीमेंट करते हैं। तो फॉर एग्जांपल आपको पता लगा कि आपके वेस्ट ऑडिट में इतनी मात्रा बायोडिग्रेडेबल मटेरियल की है और उससे अलावा जो मटेरियल्स हैं वो रिसाइकलेबल हैं, तो आप उस टेरेन के हिसाब से आप फैसिलिटीज़ बना सकते हैं। अगर आप एज एन इंडिविजुअल करना चाहते हैं तो आप अपने आसपास के पार्टनर्स को ढूंढ सकते हैं जिनको आप अपना वेस्ट दे सकते हैं। पर अगर आप डिसीजन मेकर हैं या आप वेस्ट मैनेजमेंट पे ही काम कर रहे हैं तो आपको फैसिलिटीज़ तैयार करनी पड़ेंगी। जैसे बायोडिग्रेडेबल मटेरियल बहुत ही आसानी से खाद में बदला जा सकता है और अब तो बायोगैस में भी बदला जाता है। और रिसाइक्लेबल्स लाइक पेपर, प्लास्टिक्स ये भी आराम से रिसाइकल हो जाते हैं। पर कुछ ऐसे टेरेन्स हैं, जैसे जियोग्राफिकल सेंस में अगर बात की जाए रिमोट एरियाज़ जिन एरियाज़ में जहाँ पहाड़ों में जो एरियाज़ हैं, जहाँ लॉजिस्टिकल प्रॉब्लम्स हैं, ट्रांसपोर्ट नहीं जा पाता रोज़ या फैसिलिटी को हम खड़ा नहीं कर सकते, वहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगी वैल्यू चेन बनाना। एक कलेक्शन सेंटर छोटे छोटे गाँवों में बनाया जा सकता है, उन कलेक्शन सेंटर्स में वेस्ट सेग्रीगेट करके कलेक्ट किया जाता है। वंस it is collected, एक चेन बनाई जाए जो इसे कलेक्ट करके फैसिलिटीज़ तक लेके जाए। सो, हम इन जगहों पे वैल्यू चेन बना सकते हैं और जहाँ पे हमें वैल्यू चेन की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे हम ये कोशिश करेंगे कि हम वेस्ट मैनेजमेंट की facilities according to the material करें।
तो सभी के समान प्रयासों से वेस्ट ऑडिट किया जा सकता है और अलग-अलग तरीकों के जो वेस्ट हैं उनको हम ऑडिट करके अलग-अलग तरह से सेग्रीगेट कर देते हैं। तमन्ना जी, ये बताइए कि इसके आगे क्या किया जाता है? जब हमारे पास वेस्ट ऑडिट के द्वारा हमने उसको अलग-अलग इकट्ठा कर लिया है, उसके बाद वेस्ट मैनेजमेंट में आगे क्या होता है?
ओके, अब आती है असली चीज़ जो हम कई बार ऐसे करते हैं कि वेस्ट ऑडिट छोड़ देते हैं, वेस्ट सेग्रीगेशन छोड़ देते हैं और हम सिर्फ वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम्स की बात करते हैं। तो अगर हमने ये दो चीज़ें कर ली हैं तो अब आती है मेन बात, अब इस वेस्ट का क्या किया जाए। वेस्ट मटेरियल्स की समझ हमें ऑडिट दे देता है, सेग्रीगेट हमने कर लिया है, तो अब हमें हर मटेरियल को उसी के हिसाब से या तो रिसाइकिल करना है या बायोडिग्रेड करना है, या और ऐसे कौन से आंसर्स हमारे पास हैं जिससे हम इकोनॉमी में ही वापस इस वेस्ट को भेज सकें instead of the landfill. So ये सबसे बड़ी प्रायोरिटी एक, एक वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम में सबसे बड़ी प्रायोरिटी ये होती है कि लैंडफिल्स में वेस्ट हम ना भेजें, because landfills are not the answer. So that is why we start with uh, implementing systems. So for example, अगर आप बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जनरेट कर रहे हैं तो आप उसके बाद उसे खाद में बदल सकते हैं, आप उसकी बायोगैस बना सकते हैं, और अगर रिसाइक्लेबल्स हैं आपके पास तो आप उसे पेपर या प्लास्टिक को रिसाइकिल कर सकते हैं। आप देख लीजिए पहाड़ों में, गाँवों में, रिमोट एरियाज़ में फैसिलिटीज़ सेटअप करना आज भी बहुत डिफ़िकल्ट है। सो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की जगह नहीं है, अगर हमारे पास प्रॉपर uh, क्लाइमेट नहीं है वहाँ पे, uh, हमारे पास सारे साधन नहीं हैं, तो वहाँ हम फैसिलिटी नहीं बना सकते। सो, इसीलिए I will suggest जहाँ रिमोट एरियाज़ में हम ये नहीं कर सकते वहाँ पे हम कोशिश करेंगे एक वैल्यू चेन बनाने की, मतलब कलेक्शन सेंटर्स के थ्रू। अगर हम एक गाँव में कलेक्शन सेंटर बनाते हैं और उसे एक क्लस्टर के साथ जोड़ते हैं तो हम उस क्लस्टर से सारा वेस्ट कलेक्ट करके हम ला सकते हैं एक फैसिलिटी पे जो सबसे पास में हो। इससे हमें हर जगह वेस्ट मैनेजमेंट फैसिलिटीज़ बनाने की ज़रूरत भी नहीं और हम इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर सकते हैं। मेरा मानना ये है कि अगर हम बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को वहीं पे सॉल्व कर दें तो हमारी आधी प्रॉब्लम्स चली जाएंगी। Most of our waste is biodegradable, food waste, 50% almost. So अगर हम बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को वहीं पे सोर्स पे वेस्ट को, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को खाद नहीं बना रहे या कोई और चीज़ में कन्वर्ट नहीं कर रहे, तो हम एक ट्रांसपोर्ट पे दबाव बना रहे हैं। हम this ends up becoming, it ends up going to the landfills and also creates a carbon footprint which is not great. So जैसे कि सबसे पहले मैंने बताया था कि बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स जब लैंडफिल में पहुंच जाते हैं तो मीथेन बनाते हैं। तो इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए सबसे पहली चीज़ है सोर्स पे ही बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स को हम कॉम्पोस्ट या बायोगैस में कन्वर्ट करें। So that's why very important that we do it right there, and it's very easy. Biodegradable material, nature is with us. आप आराम से पिट कंपोस्टिंग करते हैं, वर्मी कंपोस्टिंग करते हैं, नॉर्मल कंपोस्टिंग, एरोबिक, एनारोबिक, आप कोई भी ये सिस्टम यूज़ कर सकते हैं और वहीं पे कंपोस्ट बना सकते हैं।
हाँ, जैसे कि हम देखते हैं कि डिसेंट्रलाइज्ड वेस्ट मैनेजमेंट आखिर यही है कि सोर्स का जो मैनेजमेंट है वो एट सोर्स ही हो जाना चाहिए।
जी।
जहाँ से भी वेस्ट निकल रहा है वहीं पे ही अगर उसका मैनेजमेंट हो सके तो वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो आती है और आपने जो कार्बन फुटप्रिंट की बात करी है वो बहुत आवश्यक है, क्योंकि उससे एक प्रॉब्लम ख़त्म करने के लिए हम दूसरी प्रॉब्लम को जन्म दे रहे हैं।
जी।
और हम ये भी जानते हैं कि आज के समय में हमें वेस्ट मैनेजमेंट नहीं बल्कि रिसोर्स मैनेजमेंट की बात करनी चाहिए, क्योंकि waste is nothing but a resource, it is a substance जो कि एक रिकॉग्निशन का वेट कर रहा है और बहुत छोटे छोटे बेबी स्टेप्स लेकर हम वेस्ट मैनेजमेंट कर सकते हैं।
ji.
तमन्ना जी, ये सब कुछ बहुत आसान है, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स, उसके कई सारे प्रावधान बहुत इजी हैं और बहुत ज़रूरी हैं। सब तरह से मिनिस्ट्रीज़ में, ग्राम पंचायत्स में, इंडिविजुअल जनरेटर्स, स्ट्रीट वेंडर्स, सभी की एक निश्चित जिम्मेदारी तय की गई है और सभी को कहीं ना कहीं अकाउंटेबल बनाया गया है कि जो वेस्ट निकलता है, अगर मैं वेस्ट जनरेटर हूँ तो वेस्ट मैनेजमेंट भी मुझे ही करना है। क्या चैलेंजेस हैं, हम क्यों अभी भी एक एफिशिएंट तरीके से रूल्स को लागू नहीं कर पा रहे हैं। हम जहाँ तहाँ अभी भी कूड़े का ढेर देखते हैं। प्लास्टिक पॉलीथीन का चलन आज भी कायम है। क्या चैलेंजेस हैं कि हम इतना प्रभावी तरीके से वेस्ट मैनेजमेंट नहीं कर पाते हैं?
तो जैसे मैंने जो स्टेप्स बताए अगर इसे फॉलो किया जाए तो भी हम मे बी सेवेंटी परसेंट उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि ये इतना आसान है नहीं। अगर वेस्ट सेग्रीगेट नहीं होता तो उसको सबको ट्रांसपोर्ट करने में जो बजट लगता है, हमारा मैक्सिमम सैनिटेशन बजट उसी में चला जाता है। सो, अगर हम पहले के जो स्टेप्स हैं waste audit, waste segregation and implementation of waste management facilities और वैल्यू चेन्स करें तो हम most of the problem solve कर सकते हैं। But there is still a very big problem here. वो प्रॉब्लम है uh, ऐसे मटेरियल्स जो ना रिसाइकिल होते हैं ना कॉम्पोस्ट होते हैं। तो वो मटेरियल्स हैं multi layered packaging, food packaging, जो आज का चलन बहुत हो गया है और मैक्सिमम वेस्ट हमारा वही निकलता है। जहाँ पे हमारी मल्टी लेयर्ड पैकेजिंग एक्सट्रैक्ट करने में और उसे रिसाइकिल करने में इतने एक्सपेंसिव हैं कि हमारे पास ऐसी फैसिलिटीज़ ही अवेलेबल नहीं है कि हम इनका कुछ कर सकें। पर मैं तो यही कहूँगी कि चैलेंजेस के आगे सॉल्यूशंस ही होते हैं और हमें हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि उन चैलेंजेस को हम कैसे पार करें। तो this is going to be the last step which is a very important step. आपने वेस्ट मैनेजमेंट सेटअप कर लिया, आपका मैक्सिमम वेस्ट रिसाइकिल हो रहा है, वापस इकोनॉमी में जा रहा है या वापस धरती पे जा रहा है कॉम्पोस्ट बन के, पर अभी भी कुछ ऐसा बच रहा है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए वो मैं आपको बताना चाहूँगी। Number one, find your local partner. कई साइंटिस्ट और इनोवेटर्स आज ये कोशिश कर रहे हैं कि वो इस प्रॉब्लम को सोल्यूशन ढूंढ सकें। अभी वो अर्ली स्टेज पे हैं, इसीलिए अभी वो solution everywhere, it's not available everywhere. इसीलिए आप एक पार्टनर ढूंढिए, अपनी लोकल पार्टनर के साथ आप बैठ के ये बात कर सकते हैं, आप डिस्कस कर सकते हैं कि जो वेस्ट कहीं नहीं जा रहा है उसका क्या किया जाए। एक एग्जाम्पल है अपसाइकलर्स। काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जैसे टायर ट्यूब से नए मटेरियल्स बना रहे हैं। आपका राइस सैक है वो वेस्ट हो रहा है, रिसाइकिल नहीं हो सकता, उससे नए मटेरियल्स बनाए जा रहे हैं। आपका कंस्ट्रक्शन मटेरियल जैसे मार्बल का चूरा है, वो मटेरियल जो वेस्ट माना जाता है जिससे डस्ट पोल्यूशन हो रहा है, आज उससे नए कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स बन रहे हैं। सो, इतने सारे इनोवेटर्स हैं हमारे पास। येस, इंडिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इनोवेशंस कर रहे हैं, पर वो हर जगह बटे हुए हैं, तो हमें उन्हें ढूंढना है। तो अपने आसपास के वो इनोवेटर्स को ढूंढिए सबसे पहले।
दूसरी चीज़, पॉलिसी चेंज। अब ये हाई टाइम हो गया है कि हमें समझ जाना चाहिए कि वेस्ट क्राइसिस हमारे को डायरेक्टली इम्पैक्ट कर रहा है, हमारी लाइफ्स को थ्रेटन कर रहा है। So now it is important to change policies. जो लर्नर्स हमारे अथॉरिटीज़ के साथ काम कर रहे हैं, जिनके पास ये एक आगे जाके एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी एडवोकेसी करने की, वो पॉलिसीज़ पे काम कर सकते हैं। जैसे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट 2016 रूल्स जो हैं वो भी एक एडवोकेसी के थ्रू ही बने हैं। तो हमें इस पे और काम करना है, हमें उन मटेरियल्स को ढूंढना है जो मैन्युफैक्चरर्स बना तो रहे हैं पर उसकी पूरी लाइफ साइकिल वो ध्यान में रख के नहीं बनाते। तो ऐसी मटेरियल्स को मैन्युफैक्चर हमें नहीं होने देना चाहिए, क्योंकि ये क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। अगर हम इसका कंजम्पशन कम नहीं करते हैं तो हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। So second is policy change. Third, हमें अपने ट्रेडिशंस के पास वापस जाना होगा। हमारे ट्रेडिशनल ऐसे हमारे पास मटेरियल्स थे जो सस्टेनेबल थे नेचर में, they are eco friendly. उसे छोड़ के अब हम नए नए मटेरियल्स यूज़ कर रहे हैं। तो हमें इंडियन ट्रेडिशन में वापस जाके अपने कल्चर में ही ढूंढना पड़ेगा कि हम ऐसी कौन सी चीज़ें करते थे और उन्हें वापस करें। आज भी गांव-गांव, रूरल एरियाज़ में छोटे-छोटे बिजनेसेस हैं, स्मॉल मीडियम बिजनेसेस जो सस्टेनेबल ऑल्टरनेटिव्स को आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आप वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में पढ़ रहे हैं, आगे उसके बारे में काम कर रहे हैं, तो आप उन्हें ढूंढिए, आप उनके साथ काम कीजिए, उनके आ, उनको सपोर्ट कीजिए और सस्टेनेबल ऑल्टरनेटिव्स को वेस्टफुल प्रैक्टिसेस से स्वैप करिए। सो ये है तीन चीज़ें जो हम कर सकते हैं इन चैलेंजेस को पूरा करने के लिए।
कहीं ना कहीं आपको लगता है तमन्ना जी कि लोगों की जो अवेयरनेस में कमी है, क्या ये एक रोड़ा बनती है वेस्ट मैनेजमेंट इफ़ेक्टिव नहीं होने में?
Awareness is very important of course, लेकिन सारी बातें अवेयरनेस पे टिकी नहीं रहती, आ, क्योंकि एक इंसान के पास जो संसाधन है सामने वो वही यूज़ करेगा और वो वही जनरेट करेगा। तो अगर किसी को दो रुपए का शैम्पू का सैशे मिल रहा है तो वो वो यूज़ करेगा instead of buying a very expensive bottle, isn't it? तो हमारी जो इकॉनमी है वो अभी लीनियर इकॉनमी है, उसे हमें बदलना है। Solid waste management and sustainability के थ्रू हम उसे कर सकते हैं और ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, साथ में काम करना ज़रूरी है, तभी हम एक सर्कुलर इकॉनमी बना पाएंगे जहां एक गरीब को ये सोचना नहीं पड़ेगा कि उसके दो रुपए के खर्च से क्या इम्पैक्ट हो रहा है। So awareness is very important. I feel सबसे पहले सेग्रीगेशन में अगर अवेयरनेस पैदा हो जाए तो हम मैक्सिमम जो प्रॉब्लम है वहीं पे एट सोर्स उसको सॉल्व कर सकते हैं। Segregation is very important. So इसकी अवेयरनेस I feel should be prioritise.
तो मैं मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि जो हमारे लर्नर्स हैं ठोस अपशिष्ट प्रबंधन में प्रमाण पत्र के, जो हमारा प्रोग्राम है certificate in solid waste management, इसके जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, लर्नर्स हैं, उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
लर्नर्स के लिए मेरा एक ही संदेश है, अगर आप ये कोर्स कर रहे हैं तो आप ऑलरेडी राइट ट्रैक पे हैं। आ, ये कोर्स आपको ये बताएगा कि आपको इस प्रॉब्लम का सलूशन कैसे ढूंढना है, इस सलूशन के बारे में आ, आप आगे क्या कर सकते हैं। और आ, मैं आपको ये बता नहीं सकती कि ये इतना क्रूशल है आ, कि ये हमारी सर्वाइवल की बात आ गई है। सो आप ये कोर्स जब पढ़ रहे हैं, आप ये वीडियो जब देखेंगे तो आप ज़रूर ये ध्यान में रखिएगा कि इन्हें प्रैक्टिकली आप आपको अप्लाई करना ज़रूरी है। Practical application is very very important.
Thank you Tamanna ji, आपने बहुत इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में बताया कि वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम्स को कैसे इफ़ेक्टिव बना सकते हैं और वेस्ट ऑडिट के बारे में हमें जानकारी दी कि कैसे वेस्ट ऑडिट की जाती है, बल्क जनरेटर्स, इंडिविजुअल जनरेटर्स की भूमिका क्या है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you.
Thank you so much.